Hello friends, good morning, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड जागृति और आज का ब्लॉग मेरा स्टार्ट होता है सुबह के करीब साढ़े नौ बजे से सवा नौ हो रहे हैं। तो अभी मैं जा रही हूँ अपने बच्चों के स्कूल, जो मेरी बेटी का ही है। अभी पीटीआई है, उसका एग्ज़ाम वगैरह सब ख़त्म हो चुके हैं। मतलब हर मंथली साइक्लिक टेस्ट होता है जो पूरे मंथ पढ़ाया जाता है। लास्ट वीक में एकदम महीने के लास्ट वीक में टेस्ट होता है, तो उसके बाद पीटीआई होता है। तो वही सब देखने सुनने क्या प्रोग्रेस है क्या नहीं है, मतलब मेरी बेटी इस टाइम पता नहीं क्यों डरी हुई है, तो ये सब डिस्कस करूँगी। सब ये सब अपना हुआ जो बात बात कहना था सुनना था सब घर वर के घर पे फाइनली पहुँच चुके हैं। उसके बाद अब घर के कामों में लग जाऊँगी, जो उधर से सब्जी दूध वगैरह फ्रूट वगैरह सब ले होके आई हूँ, अब सब रखूँगी, अरेंज करूँगी, फिर खाना पीना बनाऊँगी, खाएंगे पियेंगे, बच्चों को सुलाएंगे, फिर पढ़ाई में लगेंगे। जो फिलहाल Daily का यही रूट रहता है मेरा रूटीन। और फिलहाल आप लोग के कुछ सवालों के जवाब देते हैं और आप लोग के नंबर सुन सुन के मेरे को बहुत खुशी हो रही है। मतलब पढ़ने वाले बहुत सारे लोग हैं, सब लोग पढ़ने वाले हैं, अच्छे से मन लगा के पढ़िए, आगे भी ज़रूर सिलेक्शन मिलेगा। सी टेट का नंबर सुन सुन के बहुत खुशी मिलता है सबका। फिलहाल मेरा तो कम आ गया, लेकिन फ़िलहाल कोशिश करेंगे जब भी नेक्स्ट देखा जाएगा। लेकिन अभी जिस चीज़ की तैयारी मैं उसी की कोशिश करें कि अच्छा से अच्छा स्कोर पा कर पाऊँ, तो बस उसी की तैयारी चल रही है। और मैं Target कहाँ से मिलता है, कहाँ से मैं Target फॉलो करती हूँ और कैसे आपको मिलेगा वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो फिलहाल मैं आपको चैनल बहुत बार बता चुकी हूँ, जो इन फोकस सिविल एकेडमी, मैं इसी यूट्यूब चैनल को फॉलो करती हूँ। फिलहाल ऐप भी है, तो ऐप से भी मैं जुड़ चुकी हूँ और गलती से ले ली हूँ उसका, जैसे पी वाई क्यू मतलब अपना टेस्ट दे, Target complete करने के बाद टेस्ट भी अपलोड होता रहता है, तो वो पैडेड है वन नाइन्टी नाइन का, मान लो दो सौ का है, तो उसको भी मैं ले ली हूँ, बट टेस्ट नहीं दे पा रही हूँ क्योंकि एकदम टेस्ट देने जाओ ना तो सब पढ़ जा रही हूँ, दो बार तीन बार पढ़ रही हूँ, लेकिन देने जाओ तो लग रहा है कि हाँ तैयारी नहीं है, समझ में नहीं आ रहा, कुछ आ रहे हैं कुछ नहीं आ रहा है। इसलिए सोच रही हूँ और अच्छे से पढ़ा जाए, उसके बाद टेस्ट का देखा जाएगा, बाद में दूंगी। तो टेस्ट का परचेज तो कर ली हूँ। और इन फोकस सिविल एकेडमी यही चैनल है, आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए, उसी पे सारे के सारे कंटेंट मतलब वीकली मिलते हैं, Daily नहीं मिलते थे। पहले अपना मेंटरशिप जो चला था टू वाला, तो जब एग्जाम डेट का कुछ आता पता नहीं था तो फिर बंद हो गया, वो Daily मिलता था। लेकिन अभी ये वीकली है जो बहुत सही है और मैं उसी का अकॉर्डिंग अपनी पढ़ाई करती हूँ। और मतलब कुछ Target मिलता है या फिर कोई देता है तो थोड़ा complete होता है। खुद से पढ़ने बैठो ना तो लगता है कि ये पढ़ लूँ, ये बुक पढ़ लूँ, ये टॉपिक पढ़ लूँ, मतलब ऐसा दिमाग में आता है। फिलहाल मेरे साथ भी होता था, लेकिन अभी जब से मैं उसको अपना ज्वाइन कर ली हूँ, उसके साथ साथ पढ़ती जाती हूँ, तो बस वही अपना चल रहा है और पढ़ पा रही हूँ। तो इधर मैं फाइनली खाना पीना खाने के बाद दोपहर में बच्चों को सुला चुकी हूँ। जो बच्चे बाहर जाते हैं आते हैं तो थक जाते हैं, धूप लगता है तो और जल्दी थक जाते हैं। और फिलहाल मैं उन सबको सुला ली हूँ, तो अब मैं चलूँगी अपनी पढ़ाई करने। और जो आज मेरा लंच में था पाव भाजी, आप लोग देखे ही होंगे, फुल रेसिपी नहीं शेयर करी, नहीं बता पाई। तो इधर देख सकते हैं मेरा पूरा पूरा Target complete हो चुका है और आज रिवीजन करने वाला जो है ये सैटरडे का ब्लॉग है, और फिलहाल जो स्टैंडर्ड बुक से था तो कुछ टॉपिक पढ़ी थी, कुछ नहीं है, क्योंकि लूसेंट में है ही नहीं और टॉपिक और है तो जो था वो थोड़ा बहुत पढ़ी, उसके बाद मैं बस पूर्वावलोकन से ही पढ़ी और आज चल रही हूँ फुल एकदम रिवीजन करने। जो देख सकते हैं एकदम पूरा पूरा मेरा complete हो चुका है। जब भी Target complete होता है तो बहुत सुकून मिलता है, बहुत अच्छा लगता है। अभी तक तो मैं वाली पेन से मार्क करती थी कि ये पढ़ ली, ये पढ़ ली, लेकिन जब भी एकदम लाइन से पढ़ते जा रही हूँ तो अच्छे से मार्कर से एकदम हाईलाइट करते जा रही हूँ ताकि पता चले कि हाँ मैं पढ़ चुकी हूँ। तो बस अभी मैं बैठ के ही हूँ पढ़ाई के लिए। जो मैं पढ़ाई में क्या करूँगी वही प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो पूर्वावलोकन है वही करूँगी। और आज बस मैं वाली ना ये पढ़ने वाली, क्वेश्चन पढ़ने वाली, उसका व्याख्या नहीं पढ़ने वाली हूँ, क्योंकि एक बार क्वेश्चन सोच रहे हैं क्वेश्चन ही पूरा पढ़ लिया जाए, फिर उसके बाद व्याख्या तो हर बार पढ़ ही रही हूँ, क्योंकि व्याख्या पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो इस बार एक बार क्वेश्चन पढ़ लेती हूँ, बाकी संडे के दिन देखूँगी अपना, फिर अपना व्याख्या के साथ पढ़ूँगी अगर सेकेंड डे टाइम मिल गया तो, क्योंकि टाइम भी बहुत मुश्किल से मिलता है। सैटरडे संडे छुट्टी रहता है बच्चों को ना, तो और परेशान करते हैं और टाइम कम हो जाता है। स्कूल रहता है तो एकदम फिक्स रहता है कि उस टाइम पर पढ़ना ही पढ़ना है। अब जब भी छुट्टियाँ हो जाती है तो टाइम डिस्टर्ब हो जाता है। और फिलहाल मेरी तबीयत भी थोड़ा थोड़ा डाउन लग रही है, जो मुझे पता नहीं क्या हो गया है। जैसे प्रॉब्लम हुई थी मेरे को चेस्ट पेन की, फिर से धीरे धीरे शुरू हो रहा है, कभी कभी दर्द हो रहा है, कभी नहीं हो रहा है, तो ये सब प्रॉब्लम फिर क्रिएट हो रहा है मेरे साथ, जिसकी वजह से थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस चल रही है पढ़ाई में। तो अभी ये प्रॉब्लम होती है ना तो मेरे को एकदम ना बैठने का मन करता है ना कुछ करने का मन करता है। मतलब जब भी चेस्ट पेन हो तो सांस वास लेने में मेरे को दिक्कत होने लगता है, तो पता नहीं अचानक अचानक से होने लगता है। सब कुछ दिन बाद सही हो गया था मेरा, बीच में फिर शुरू हो गया था, अभी फिर शुरू हो गया, जो यही प्रॉब्लम चल रहा है, जिसकी वजह से मेरे को लगता है कि मैं अंदर से बीमार हूँ, पूरा फील होता है फीवर की टाइप, ऐसा बीमार बीमार जैसे आप लोगों को भी लगता होगा, कुछ भी होता होगा लगता है कि मैं बीमार हूँ, तो ऐसे मेरे को फील हो रहा है और कुछ करने का भी मन नहीं कर रहा है, लेकिन फिर भी बैठी हूँ पढ़ने, इसलिए मैं अभी बस क्वेश्चन पढ़ रही हूँ, पूरा व्याख्या नहीं पढ़ रही हूँ, बस क्वेश्चन क्वेश्चन पढ़ती जा रही हूँ कि एक बार क्वेश्चन पढ़ लेती हूँ, बाकी सेकेंड डे देखूँगी, टाइम मिलेगा, ठीक रहूँगी तो फिर व्याख्या के साथ पढ़ूँगी। और मैं पूरी कोशिश करती हूँ ना कि एकदम फुल जितना मेरे को Target मिला है उसको दो तीन बार अच्छे से रिवीजन कर सकूँ। तो फिलहाल ये सब पढ़ाई तो हुई, उसके बाद बच्चों को खिलाए पिलाए, फिर शाम को चल दिए हैं बाहर जो गए थे तो डी मार्ट गए थे, जो वहाँ बॉटल वगैरह बहुत सही टिफ़िन वगैरह मिलता है। टिफ़िन गए, बच्चों को पसंद नहीं आया, मेरे बेटे के लेना था, बेटी का तो ले चुकी हूँ, उसी को पसंद नहीं आता है जल्दी, और मेरे को भी सही नहीं लगा। और गई थी वही एक बॉटल लेने, जानवी का मेरे बॉटल टूट गया था, पता नहीं कैसे फूट गया था, पानी टपक रहा था। और गए तो बहुत सारे सामान लेके आ गए। और रास्ते में दिखा मैंगो, जो इधर जल्दी मिलता नहीं, ये वाला मैंगो बहुत दिनों बाद आया, जो फिलहाल एक बार और आया था तीन सौ रुपये के जी मिलता था, अभी दो सौ रुपये के जी का लेके आया, कम से कम पाँच के जी लेके आए। अब इसको खाते पीते रहेंगे। और ये चल रहे थे बहुत सारे बुक फुक, नोटबुक, कॉपी, सब पे ऑफर चल रहा था, तो दो नोटबुक ले ली कि अपना कुछ ना कुछ नोट्स बनाने काम आएगा ही आएगा। और इधर बच्चों के लिए कुछ शॉर्ट्स ले ली, बेडशीट ले ली। और ये तो मखाना वखाना लड्डू बना था, ख़त्म हो गया था, वो बनाना इसलिए लेके आ गई। और मेरी बेटी को चाहिए था चॉकलेटी हर्षी जो ब्रेड पर लगा खाते हैं, ये सब लेके आई, जो बस गए थे वाली बॉटल लेने और ये सारे के सारे सामान लेके आए और कुछ लोअर टी शर्ट ये सब लेके आए। तो बस यही छोटा मोटा सामान है। और फिलहाल आज का ब्लॉग बस इतना ही। और बाहर जाओ ना और हालत ख़राब हो जाती है। जो मेरी बेटी का बोतल टूट गया था इसलिए मुझे जाना पड़ा, नहीं तो मेरे को जाने का बिल्कुल भी मन नहीं था।
तबीयत की वजह से। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा कमेंट करके बताइए, पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पहली बार आते हैं तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा और कोई भी क्वेश्चन क्वेरी सजेशन मेरे टिप्स होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखते रहिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक।